नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित चीमा स्वागत करता हूं आपका आज की एक नई वीडियो में। आज दोस्तों आपके लिए एक कमाल का ट्रैक्टर लेकर के आया हूं। आप लोगों को भी काफ़ी इंतजार था इस ट्रैक्टर की कंप्लीट वीडियो का कि कौन-कौन से फीचर्स आखिर कंपनी ने दिए हैं, आवाज़ किस तरीके की है, चलाने में ट्रैक्टर कैसा है और सबसे खास बात कि कीमत में क्या डिफरेंस आया है। तो सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से जानकारी दूंगा। सबसे पहले आप ट्रैक्टर देख लो दोस्तों, ये है स्वराज का 855 FE five star पंद्रह स्पीड latest model 2023 में न्यूली लॉन्च्ड मॉडल है दोस्तों ये। तो इसके बारे में विस्तार से आपको जानकारी दूंगा। जैसे आप चेंजेस देख भी पा रहे हैं, इसके अंदर एलईडी इंडिकेटर हो गए हैं, इसका लुक चेंज हो गया है। तो इसके अलावा कौन-कौन से चेंजेस इस ट्रैक्टर के अंदर कंपनी ने कर दिए हैं, फीचर्स क्या-क्या आपको ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, पहले से कम देखने को मिल रहे हैं, सारा कुछ जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में। आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप इतना भी समझ पाएंगे कि क्या आपके लिए आज के समय में ये ट्रैक्टर खरीदना वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है या नहीं, और साथ ही साथ कीमत भी आपको बताऊंगा और इस ट्रैक्टर के माइलेज के बारे में भी बात करेंगे कि ट्रैक्टर डीजल खपत किस तरीके की ये करने वाला है। तो सारा कुछ वीडियो में रहने वाला है दोस्तों, बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं इस कमाल के ट्रैक्टर के बारे में। दोस्तों शुरुआत होती है यहाँ पर इसके फ्रंट से। जो बोनेट है सबसे पहले तो वो आप देख लो, इसका सिंगल पीस कंपनी ने हुड बोनेट कर दिया है दोस्तों। फ्रंट का जो लुक है वो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। पहले क्या था, पहले एजेस आते थे, अब इसके अंदर शार्प एजेस खत्म करके इसको कुछ गोलाई में इसको कर दिया है, जिससे कि एक अलग लुक ट्रैक्टर का निकल करके आता है। हेलोजन बल्ब के साथ में ही नॉर्मल हेडलाइट आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर स्वराज की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, क्रोम फिनिश के साथ में है। यहाँ पर रेड क्रोम का यूज़ कंपनी ने दोस्तों किया है। बोनट को अगर ओपन करेंगे तो यहाँ से बोनट को ओपन करने के लिए ये लॉकिंग सिस्टम दिया गया है। सिंगल पीस ही कंप्लीट हुड बोनट है और यहाँ से आप इसको इजीली ओपन कर सकते हैं। पहले जो बोनट आता था वो मैकेनिकल बोनट आता था, अब इसके अंदर सिंगल टेंडम सिलेंडर लगाया गया है, जिसकी सहायता से जो बोनट है इसका वो ऑटोमेटिकली ऊपर हो जाता है, आपको कोई उसके ऊपर मैकेनिकली फोर्स नहीं डालना पड़ता। तो ये एक आपको डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगले चेंज की बात यहाँ पर करूंगा दोस्तों, तो इसके अंदर जैसे आप देख पा रहे हो ये जो ग्रिल है ये क्रीमिश कलर के साथ में यहाँ पर नॉर्मल ग्रिल दी गई है, लेकिन इसके अंदर अगर आप चाहेंगे एडिशनल फीचर के तौर पर यहाँ पर आपको एलईडी सेटअप भी कंपनी प्रोवाइड करा रही है, तो वो भी इसके अंदर आप ले सकते हैं एडिशनल फीचर के तौर पर। दोस्तों साइड प्रोफाइल की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको Swaraj 855 FE की बड़ी शानदार ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। पीछे की तरफ 5 स्टार की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और सिंस 1974 सॉलिड पावर सॉलिड भरोसा का एक एम्बलम, एक लोगो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। एक आरपीटीओ का स्टिकर भी यहाँ पर लगाया गया है और 15 स्पीड्स लो हाई मीडियम का भी एक स्टिकर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो ये जो ट्रैक्टर है ये लो हाई मीडियम स्पीड वाला ट्रैक्टर है दोस्तों। यहाँ से बोनेट को ओपन करना भी बड़ा इजी हो गया है। पहले इस बोनेट को ओपन करना भी बड़ा टफ होता था क्योंकि कई पार्ट में ओपन होता था। अगर इसके अंदर कुछ काम भी किसान को करना होता था मान लो नॉर्मल मेंटेनेंस भी करना होता तो वहाँ पर बड़ी दिक्कत सी आती थी, तो वो दिक्कत अब इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगी दोस्तों। फ्रंट में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। बैटरी जो है साइड में प्लेस की गई है, फ्रंट में बिल्कुल खाली रखा गया है, जिससे कि डायरेक्टली जो एयर है वो रेडिएटर के थ्रू होती हुई इंजन तक पहुँचे, जिससे कि इंजन जो है आपका प्रॉपरली वर्क करे, हीटिंग वाली कोई दिक्कत उसके अंदर ना आए। एल्यूमिनियम का रेडिएटर आपको इसके अंदर देखने को दोस्तों मिल रहा है। यहाँ पर fully heavy duty front axle यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो कि एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल है। काफ़ी आसानी से आप इसको अंदर या बाहर की तरफ एडजस्ट कर सकते हो। सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों, जो कि यहाँ पर टाई रोड के साथ में आता है, क्योंकि सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग को बैलेंस करने के लिए टाई रोड दी जाती है। यहाँ पर अगर आप चाहेंगे तो इसके अंदर आपको डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग का भी ऑप्शन कंपनी प्रोवाइड करा रही है, जो कि ऑप्शनल में आप उसको भी ले सकते हैं। आगे के जो टायर्स दोस्तों आपको मिल रहे हैं, अपोलो के टायर यहाँ पर दिए गए हैं, सात पचास सोलह यहाँ पर टायर साइज रखा गया है। रिम का जो कलर है वो पहले की तरह सेम रखा गया है, हल्का येलो शेड देखने को मिलेगा, प्रॉपर वाइट नहीं है। बैक टायर्स की बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो अपोलो के ही बैक टायर आपको दिए गए हैं। टायर साइज यहाँ पर चौदह नौ अट्ठाईस रखा गया है। यहाँ पर भी रिम का कलर अगेन सेम है, आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर अगर आप चाहें दोस्तों तो ऑप्शनल में सोलह नौ अट्ठाईस के टायर भी ले सकते हैं, वो भी ऑप्शन कंपनी प्रोवाइड आपके लिए करा रही है। और जैसा कि ये टू व्हील ड्राइव वेरिएंट खड़ा हुआ है, अब कुछ किसान भाई चाहते हैं कि फोर व्हील की तरफ हम जाएँ, तो फोर व्हील में चेंज क्या है। फोर व्हील में आपको जो टायर्स हैं वो पिछले सोलह नौ अट्ठाईस, अगले नौ पाँच चौबीस के देखने को मिल जाएंगे, केवल ये डिफरेंस आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी पहले जो ये मॉडल था, जैसे हाई लो मीडियम पहले लॉन्च कर दिया था कंपनी ने सिंपल सौ के अंदर, लेकिन उसके अंदर फोर व्हील ड्राइव वेरिएंट नहीं था। अब इसी मॉडल के अंदर सेम फीचर्स के साथ में आप फोर व्हील ड्राइव वेरिएंट की तरफ भी जा सकते हैं, यानी कि रिवर्स पीटीओ भी मिलेगी आपको, पंद्रह स्पीड गियर भी मिलेंगे और जो टायर्स हैं वो भी आपको फोर व्हील ड्राइव वाले बड़े टायर्स मिलेंगे। तो सारी चीज़ें आपको वहाँ पर भी देखने को अब मिलने वाली हैं। दोस्तों एक और चेंज जो सबसे बड़ा इसके अंदर हुआ है वो है इसके इंजन के अंदर। पहले जो इंजन इसके अंदर आता था दोस्तों वो तैंतीस सौ आठ सीसी का इंजन आता था, स्वराज का खुद का डिज़ाइन किया हुआ, नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन पहले से ही आता था, इसके अंदर कोई टर्बो वगैरह कोई जीआर वगैरह नहीं था। अब इसके अंदर जो इंजन है वो चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी का इंजन दे दिया गया है दोस्तों। तो आप कह सकते हो जो इंजन है उसका साइज, जो इंजन कैपेसिटी है, सीसी है, उसको बढ़ा दिया गया है। अगर पावर सेगमेंट की बात कर रहा हूं तो कंपनी बताती है इसको कि 40 से लेकर के और 50 एचपी की श्रेणी का ट्रैक्टर है, तो आप कह सकते हो कि एक्चुअल ये जो है वो 50 एचपी की पावर आपको जनरेट करके देने वाला है। बाकी यहाँ पर आप देखोगे जो इंजन का साइज है उसके अंदर हल्का सा इंक्रीजमेंट भी आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। 2000 रेटेड आरपीएम वाला दोस्तों ये इंजन है, दो सौ सत्तावन ग्राम पर किलोवाट की एसएफसी के साथ में आता है। तो आप इस चीज़ से एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो ट्रैक्टर है वो आपका डीजल खपत किस तरीके की करने वाला है। यहाँ पर पावर स्टीयरिंग के लिए सेपरेट ऑयल कंटेनर दिया गया है, यहाँ पर कूलेंट के लिए कंटेनर लगाया गया है जो कि ओवरफ्लो विद रिजर्वायर के साथ में आता है दोस्तों। जो एयर क्लीनर है वो आपको साइड में ही देखने को मिलता है। कंपनी इस ट्रेडिशन को लगातार जो है कंटिन्यू कर रही है। हो सकता था इसको यहाँ से हटा करके कंपनी यहाँ भी दे देती, लेकिन किसानों को पहले से ही ये चीज़ यहाँ पर पसंद है तो कंपनी ने उसके अंदर कोई छेड़छाड़ नहीं की है, उसको यहीं पर प्लेस किया गया है। ऑयल बार टाइप का प्री क्लीनर के साथ में आने वाला जो एयर क्लीनर है वो आपको सेम देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख पाएंगे इसके अंदर डुअल आपको पंप देखने को मिलेंगे, एक पावर स्टीयरिंग के लिए दिया गया है, एक आपका हाइड्रोलिक्स के लिए दिया गया है। यहाँ पर जो चेंज अगला किया गया है वो इसके साइलेंसर में किया गया है। इसका जो मफलर है इसको चेंज कर दिया गया है, हल्का सा इसका साइज यहाँ पर इंक्रीज़ किया गया है। दूसरा इसके ऊपर ये हीट प्रोटेक्टर पूरा लगा दिया गया है, यहाँ पर भी हीट प्रोटेक्टर लगाया गया है ताकि अगर किसी का गलती से इसके इसके ऊपर हाथ वगैरह लग जाता है, रखा जाता है तो उसका हाथ वगैरह जले ना, उसका भी यहाँ पर कंपनी ने खास ख्याल रखा है। बैटरी की प्लेसमेंट साइड में की गई है, जैसा मैंने आपको बताया था पहले से ही साइड में आती थी, अभी भी साइड में ही है, फ्रंट में कंपनी उसको नहीं ले गई है। यहाँ पर स्वराज की ब्रांडिंग आपको अगेन देखने को मिल जाती है। एक और जो चेंज इसके अंदर हुआ है वो है इसके इंडिकेटर्स के अंदर। यहाँ पर आपको अब पूरा एलईडी इंडिकेटर का सेटअप देखने को मिल जाता है। चारों के चारों इंडिकेटर जो हैं वो इसके अंदर एलईडी ही आपको देखने को मिलने वाले हैं। अब दोस्तों मैं आपको इसके प्लेटफॉर्म की तरफ लेकर चलूँगा, उससे पहले आप लोग देख लो इसके अंदर आपको सिंगल फुट स्टेप देखने को मिल जाता है, जिसकी सहायता से आप इसके प्लेटफॉर्म को काफ़ी इजीली एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर फेंडर के ऊपर आप देख रहे हैं तो पीछे एक ग्रिल टाइप भी लगाई गई है ताकि कोई पिलियन वगैरह साथ में बैठता है तो उसका उसकी सेफ्टी रहे, पीछे से वो इसको पकड़ करके आसानी से इसके फेंडर के ऊपर बैठ सके। अब मैं आपको ऊपर लेकर चलता हूँ इसके। यहाँ पर दोस्तों सबसे बड़ा जो चेंज आप देख पाएंगे सबसे पहले वो इसके डैशबोर्ड के अंदर देख पाएंगे। यहाँ पर जो डैशबोर्ड है वो पूरी तरीके से डिजिटल उसको कर दिया है कंपनी ने। यहाँ पर मैं की ऑन करके आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर आपको अब डिजिटल आवर मीटर देखने को मिल जाता है, एनालॉग आरपीएम मीटर मिलेगा, एनालॉग टेम्परेचर का और फ्यूल का मीटर मिलेगा। लेकिन ये एनालॉग पहले वाले एनालॉग से आप कह सकते हो अपग्रेडेशन वर्जन है, सेम वैस पहले वाला ही बिल्कुल नॉर्मल का बेसिक एनालॉग नहीं है ये, उससे एडवांस है थोड़ा सा। और इसका जो लुक है या डिज़ाइनिंग है वो भी काफ़ी शानदार दिखने में लग रही है। ट्रैक्टर के लुक के साथ में ये चीज़ प्रॉपर मैच कर रही है, एक अलग तरीके का लुक यहाँ पर निकल करके दोस्तों आ रहा है। और स्टीयरिंग का जो साइज़ है ये भी काफ़ी कॉम्पैक्ट कंपनी ने रखा है, जिससे कि इसको ऑपरेट करना काफ़ी इजी रहे। यहाँ पर राइट हैंड साइड में इसकी जो हैंड वाली रेस है वो देखने को मिल रही है। यहाँ पर की लगाने के लिए सॉकेट दिया गया है, ये ट्रैक्टर को बंद करने के लिए स्टॉपर स्विच यहाँ पर दिया गया है, हैजार्ड लाइट को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच यहाँ पर आपको मिलने वाला है, जिससे कि चारों ही जो इंडिकेटर हैं वो आपके टर्न ऑन हो जाते हैं, ये आप देख सकते हो। हॉर्न का जो मेन कंट्रोल है वो यहाँ पर आपको मिलता है स्टीयरिंग के बीच में। यहाँ पर आप इसका प्लेटफॉर्म देखोगे मेनली तो प्लेटफॉर्म के अंदर जो स्पेस है वो आपको अब अच्छा खासा देखने को मिल जाता है दोस्तों, क्योंकि साइड शिफ्ट वेरिएंट कंपनी ने पहले से ही लॉन्च कर दिया था। इसके अंदर sliding mesh plus constant mesh का कॉम्बिनेशन गियर बॉक्स डाला गया है। गियर स्पीड की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको चार गियर मिल रहे हैं, एक रिवर्स मिलेगा और यहाँ पर सेकंड गियर लीवर के ऊपर आपको जो लो हाई मीडियम का ऑप्शन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो टोटल स्पीड पंद्रह आपको मिलने वाली हैं, बारह फॉरवर्ड जाने के लिए और तीन रिवर्स जाने के लिए। यहाँ पर आप देखोगे जो क्लच है इसका नॉर्मल टाइप के ही पैडल्स हैं, लेकिन ऑपरेट करना बड़ा इजी है, बड़े स्मूथ पैडल इसके अंदर दिए गए हैं, आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप क्लच को प्रेस भी कर रहे हो। क्लच जो है प्रॉपर डबल क्लच के साथ में ट्रैक्टर आता है, ये मेन क्लच है इसका, और यहाँ पर आप देख पाएंगे तो ये इसके अंदर पीटीओ के लिए क्लच दिया गया है। ब्रेक्स इसके अंदर ऑयल इमर्स्ड डिस्क ब्रेक आपको मिलने वाली हैं, काफ़ी शानदार ब्रेकिंग के साथ में आते हैं। यहाँ पर जो पार्किंग के लिए ब्रेक है वो कुछ अलग ही तरीके का सिंपल साइज़ के अंदर ये दिया गया है। यहाँ से आप इंगेज डिसंगेज इस तरीके से इसको कर सकते हो। और सबसे कमाल की बात जो स्वराज में मुझे लगती है दोस्तों, इसके अंदर आप जो पैर हैं अपने उनको यहाँ पर सीधा रख सकते हो। ये इसके अंदर फुट रेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं, जिससे कि दो फ़ायदे होते हैं। पहला तो जैसे आप लंबे टाइम तक ट्रैक्टर को चला रहे हो, आपने ब्रेक पैडल प्रेस नहीं करना, आपने जो है क्लच प्रेस नहीं करना, तो आप यहाँ पर रिलैक्स पोजीशन में अपने जो है पैरों को रख सकते हो। दूसरा फ़ायदा इसका ये मिलेगा कि आपका जो क्लच है, जैसे आप क्लच पर पैर रखते हो तो धचकियाँ लगती हैं, क्लच प्रेस होता है, जिससे कि क्लच की लाइफ कम होती है। और ब्रेक्स का भी यही काम होता है ब्रेक्स के साथ भी कि ब्रेक्स की भी लाइफ कम हो जाती है। तो दूसरा फ़ायदा आपको ये मिलने वाला है कि उनकी लाइफ के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आप फ्रीली यहाँ पर अपने जो पैर हैं उनको रख सकते हो और काफ़ी ईजिली इसको ऑपरेट कर सकते हो। ड्राइवर सीट के राइट हैंड साइड में इसके आपको हाइड्रोलिक के कंट्रोल मिल जाते हैं। एक इसके अंदर डीसी लीवर है, दूसरा इसके अंदर पीसी लीवर दिया गया है, जिससे कि आप अपने ड्राफ्ट और पोजीशन को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। पीछे आपको डिस्ट्रीब्यूटर के लिए लीवर यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कंट्रोल कर सकते हो। प्रेशर का कोई भी इंप्लीमेंट आपने चलाना है तो यहाँ से आप सीट पर बैठे बैठे इसको ऑपरेट कर सकते हो। और यहाँ पर एक केस टाइप ये दे रही है कंपनी, ये आपको मैं ओपन करके दिखाता हूँ इसको, जिसके अंदर डायरेक्टली 12 वोल्ट का चार्जर लगा करके आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो और यहीं पर रख सकते हो। एक 12 वोल्ट सॉकेट इसके अंदर चार्जिंग वाला जो है वो दिया गया है। दोस्तों अब मैं सबसे पहले आपको ट्रैक्टर की स्टार्टिंग दिखाता हूँ, ट्रैक्टर की आवाज़ सुनवाऊंगा, फिर आप लोग डिफरेंस बताना पहले से इसकी आवाज़ में आपको क्या डिफरेंस देखने को मिल रहा है, और सबसे खास बात कि क्या आपको इस वाले मॉडल की आवाज़ ज़्यादा अच्छी लग रही है या पहले वाले मॉडल की आवाज़ ज़्यादा अच्छी लगती थी। सबसे पहली चीज़ तो आप ये देखोगे कि ट्रैक्टर की स्टार्टिंग जो है वो पहले की तरह सेम स्मूथ रही है, स्मूथ स्टार्टिंग के साथ में ट्रैक्टर है। आवाज़ आप लोग सुन सकते हो, ये देखो इंजन जो है रिलायबल है, क्विक रेस्पॉन्स डिलीवर आपको कराता है। आपको महसूस नहीं होता कि आपने जैसे रेस प्रेस किया धीरे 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 इंजन बूस्ट करेगा, वो नहीं है, फिर एकदम से क्विक रेस्पॉन्स डिलीवर कराता है। और एक और एक्यूरेसी इसके अंदर आ गई है कि इसका जैसे मैं रेस को रेव करता हूँ ना, इसका जो डैशबोर्ड है अब एक्यूरेसी उसके अंदर ज़्यादा है। पहले हल्का सा डिले करता था लेकिन अब एक्यूरेट दिखाता है। जैसे मैं इसकी रेस को रेव करूंगा वैसे वैसे इसका आरपीएम मीटर जो है वो ऊपर जाना स्टार्ट हो जाता है। मतलब सेम एक्यूरेसी जो है वो यहाँ पर पहले की तुलना में ज़्यादा मिल रही है इसके डैशबोर्ड के अंदर, क्योंकि डैशबोर्ड जो है वो उसको अपग्रेड कंपनी ने यहाँ पर दोस्तों कर दिया है। अब मैं इसको ऑपरेट करके भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको हाई गियर में डाल दूंगा। सबसे पहली चीज़ तो आप ये देख रहे होगे कि ट्रैक्टर का पिकअप देखो, ये देखो, पिकअप पहले से बढ़ गया है इसका। जैसे पहले क्या होता था, आप क्लच को चाहे इस तरीके से आराम से छोड़ लें या बिल्कुल इस तरीके से छोड़ लें, ट्रैक्टर उतना ही धीरे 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 आगे उठता था या चलने लगता था। लेकिन अब इसका जो पिकअप है वो वो भी पहले से बढ़ गया है। ये आप देखो, ये आप देखो, जैसे मैं अगर एकदम से क्लच को छोड़ देता हूँ ना, रिलीज कर देता हूँ, तो एकदम से ट्रैक्टर जो है वो ऑपरेट होने लग जाता है, आगे या पीछे जिस गियर में डला हुआ है उस गियर में चलने लग जाता है। दोस्तों अगर इसके स्टीयरिंग की भी बात मैं कर रहा हूँ तो स्टीयरिंग के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस आपको देखने को मिलने वाली है। आप इसके अंदर सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग भी ले सकते हैं, डुअल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग भी ले सकते हैं। ये जो वेरिएंट है ये सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग वाला है, लेकिन उसके बावजूद भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि स्टीयरिंग के अंदर कोई ऑपरेट करने में डिले महसूस आपको हो रहा हो या स्टीयरिंग ऑपरेट करने में टाइट हो, हार्डनेस उसके अंदर महसूस हो रही हो, तो वो वाली दिक्कत भी इसके अंदर आपको नहीं मिलने वाली है। इजी है, बिल्कुल इजी ऑपरेट उसको आप कर सकते हो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ट्रैक्टर के पिछले हिस्से के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखोगे जो इसका रियर एक्सल है उसके अंदर कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। पहले से ही फुल्ली हैवी ड्यूटी कंपनी ने स्ट्रेट टाइप के एक्सल के साथ में ये दिया है। बुल एंड पिनियन टाइप का जो रिडक्शन है वो इसके अंदर यूज़ किया है, जिससे कि ट्रैक्टर की जो खिंचाई है वो अच्छी रहती है, प्लस लंबे टाइम तक मेंटेनेंस उसके अंदर नहीं आता है। सेंसिंग की बात कर रहा हूँ तो थ्री पॉइंट सेंसिंग के लिए मिल जाते हैं। आप अपने ड्राफ्ट के हिसाब से अपनी टोपलिंग को ऊपर या नीचे सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डुअल डिस्ट्रीब्यूटर इसके अंदर मिलेंगे। प्रेशर का कोई भी इंप्लीमेंट आपने चलाना है तो इसकी सहायता से आप इजीली उसको चला सकते हो। लिफ्टिंग कैपेसिटी की मेनली बात कर लेता हूँ तो इसके अंदर आपको अब 2000 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है, जिससे कि आप हैवी से हैवी इंप्लीमेंट इसके साथ में इजीली कैरी कर सकते हो और चला सकते हो। साइड में जैक सिस्टम आपको मिलेगा, जिससे कि आपके इंप्लीमेंट पीछे जो भी लगाया हुआ है वो टायर्स में ना टच हो, उसको एडजस्ट आप यहाँ से कर सकते हो। और इजी हिच लीवर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप अपनी हाइड्रोलिक को पीछे से ही कंट्रोल कर सकते हो और इसकी जो लेंथ है इसको भी यहाँ से कम ज़्यादा आप कर सकते हो। पीछे आपको टूल बॉक्स इसके अंदर मिल जाता है, रिफ्लेक्टर मिल जाता है, बोतल होल्डर साथ में यहीं पर दिया गया है और यहाँ पर 12 वोल्ट का एक सॉकेट दिया गया है। पीछे आपने ट्रॉली वगैरह में या किसी इंप्लीमेंट के ऊपर आपने लाइट वगैरह फिटिंग करनी है तो इसकी सहायता से आप पीछे तक लाइट ले जा सकते हो। हिच आपको काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाता है, एडजस्टेबल हिच है, काफ़ी इजीली आप उसको ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हो। पीटीओ की बात दोस्तों कर रहा हूँ तो डुअल पीटीओ के साथ में ट्रैक्टर आता है। 540 प्लस रिवर्स पीटीओ आप ले सकते हैं या 540 प्लस 750 आरपीएम मल्टी स्पीड पीटीओ भी आप इसके अंदर ले सकते हैं। मेनली बात निकल करके आ जाती है दोस्तों कि पीटीओ एचपी कितनी है, तो ट्रैक्टर की जो एचपी है वो 50 एचपी की कैटेगरी का ट्रैक्टर है। जो पीटीओ एचपी है वो तकरीबन साढ़े पैंतालीस एचपी की जो पीटीओ पावर है वो इस ट्रैक्टर के साथ में आपको देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर मैंने आपको इंडिकेटर बता दिए थे, इसके अंदर चारों के चारों ही इंडिकेटर एलईडी सेटअप दे दिया गया है। एक नई लुक उनको देने की कंपनी ने कोशिश की है, जो कि दिखने में भी काफ़ी शानदार लग रहे हैं और इसके फेंडर के साथ में भी मैच करते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो फेंडर हैं वो भी डिलक्स टाइप के फेंडर दिए गए हैं। पहले एक सिंपल से ही फेंडर आते थे तो उनके अंदर भी एक शेप अलग तरीके का कंपनी ने देने की कोशिश की है, जिससे कि एक लुक ऐसा लगे कि अपग्रेडेशन वाकई में उसके अंदर किया गया है। पीछे जो बैकलाइट है उसका भी आप साइज़ देख सकते हो, चौकोर स्टाइल के साथ में बैकलाइट इसके अंदर कर दी गई है। स्विच भी यहीं पर दिया गया है, जिससे कि काफ़ी ईजिली आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। नाइट वगैरह में खेत का कोई भी काम कर रहे हो तो इसकी सहायता से ईजिली उसको आप कर सकते हो। दोस्तों, अब तक आप लोगों ने इसके फीचर्स के बारे में जान लिया, इसके चेंजेस के बारे में जान लिया कि कौन-कौन से जो चेंजेस हैं वो पहले की तुलना में इसके अंदर कर दिए गए हैं, क्या फीचर्स में आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब बात दोस्तों निकल करके आ जाती है कि ट्रैक्टर माइलेज क्या देगा। माइलेज की अगर बात कर लेता हूँ दोस्तों, माइलेज मेनली डिपेंड करता है ड्राइवर के ऊपर, आप लोगों के ऊपर कि आप उसको किस फील्ड कंडीशन में चला रहे हो, आपने इम्प्लीमेंट कितना बड़ा उसके पीछे डाला हुआ है, आपके वहाँ की मिट्टी किस तरीके की है और आप कितने आरपीएम पर ट्रैक्टर को ऑपरेट कर रहे हो। तो वो चीज़ें थोड़ा सा वहाँ पर डिपेंड करती हैं। बाकी जो कंपनी क्लेम कर रही है वो लगभग पाँच से लेकर के छः लीटर डीजल कंज्यूम करेगा ये अच्छे खासे एक मिनिमम लोड के ऊपर पर आवर। ये इसकी डीजल खपत है। अब बात निकल कर आ जाती है दोस्तों प्राइसिंग की, कि आपकी जेब के ऊपर आज के समय में ये ट्रैक्टर कितना भारी पड़ने वाला है। तो 9 लाख से लेकर के नौ लाख पचास हज़ार के समथिंग आपको इसकी जो प्राइसिंग है वो देखने को मिलेगी। प्राइस एग्जैक्ट नहीं है, कभी भी एग्जैक्ट नहीं होती है, अलग-अलग डीलरशिप के ऊपर प्राइस वेरी करती है। तो आप अपने नज़दीकी शोरूम पर विजिट करेंगे, आपको अगर प्राइस का पता करना है या डेमो बुक करना है तो वहाँ से आप लोग जो है इसका डेमो वगैरह ले सकते हैं और एग्जैक्ट प्राइस का पता कर सकते हैं। कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको इसके सारे ही फीचर्स बता दिए, चेंजेस के बारे में बता दिया। वीडियो थोड़ा सा डिले ज़रूर हो गया, लेकिन मेरा मकसद हमेशा से रहता है कि आपको मैं जब भी वीडियो लेकर के आऊँ किसी भी ट्रैक्टर की, किसी भी प्रोडक्ट की, तो सारी जानकारी देने की कोशिश करता हूँ कि आपको एक एक चीज़ के बारे में विस्तार से बताऊँ कि क्या फीचर्स हैं, क्या चेंजेस हैं और आपको क्या बेनिफिट उनका देखने को मिलने वाला है। तो सारी चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में बात की। वीडियो पसंद आई हो लाइक सब्सक्राइब फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करिएगा, ताकि जो आज के समय में किसान भाई नया ट्रैक्टर खरीदने का विचार कर रहे हैं तो वो इसकी तरफ भी एक बार ज़रूर देखें। मैं मिलूंगा आपसे ऐसी ही किसी नई और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए हृदय की गहराइयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूर्वक धन्यवाद।